क्या आप लोग भी गुजर रहे हो इस तकलीफ़ से और छुटकारा पाना चाहते हो और सर्च करते हो यूट्यूब में और ट्राई करते हो कोई भी रेमेडी पर असर नहीं करता है? तो सबसे पहले बातें ना बढ़ा के स्वागत करती हूँ Love kitchen चैनल पर। जी हाँ, हम लोग आज यहाँ पे ब्यूटी टिप्स सीखने वाले हैं, कोई रेसिपी नहीं। ऐसे पिंपल वाला चेहरा लेके कहीं जाना पड़े तो कैसा फील होता है? बहुत ही ख़राब फील होता है। ऐसा लगता है कि सारे लोगों का नज़र हम लोगों के और कुछ पे नहीं, बस उस पिंपल में अटका है। और हम लोगों को इस भयानक सा चेहरा को सुधारने के लिए करना पड़ता है एक ही ऑप्शन, वो है मेकअप। और मेकअप लगा के जब कोई भी लड़की बहुत सारा मेकअप लगा के बाहर जाते हैं, नॉर्मली वो खूबसूरत तो लगते हैं, पर हमेशा ही तारीफ़ उसी को मिलता है जो ब्यूटीफुल नेचुरल ब्यूटी है, उन्हीं का तारीफ़ मिलता है और हम लोग जेलस फील करते हैं। तो आज हम लोग सीखने वाले हैं एक रेमेडी जो घर में जो चीज़ है उसी से बनने वाले हैं। तो ये पिंपल वाला चेहरा ग्लोइंग नहीं है, रूखा सूखा सा स्किन से हम लोग पाने वाले हैं आप छुटकारा। तो आप लोग बहुत सारा वीडियो ट्राई कर चुके हो, पर इसको एक बार ट्राई करके देखो, एक बार करने से ही आपको फ़र्क पता चल जाएगा कि आप कितना नेचुरल फील कर रहे हो। अपने स्किन पे हाथ देने के बाद, अपनी स्किन को देखने के बाद पता चलेगा कि हाँ यार सच में ग्लो ग्लोइंग स्किन दिख रहे हैं। तो हम लोग सीख लेंगे हमें क्या क्या चाहिए इस रेमेडी के लिए। यहाँ पे हम लोगों ने ले लिया है थोड़ा सा हल्दी, टमाटर लिया है हाफ, आलू भी ले लिया हाफ, और शहद भी ले लिया। शायद कोई भी ले सकते हो आप, अच्छा ब्रांड का सोचना। और खीरा भी ले लिया है। हमें सब चीज़ों का जूस निकालना है। ये है चावल का आटा, चावल पीस के जो आटा मिलता है। ये है बेसन, बेसन भी ले लिया है। और ये है दही। दही बहुत इम्पोर्टेंट है हमारे स्किन के लिए, तो हम लोग इसे बना लेंगे। और इसको ट्राई करने के बाद पाओगे आप लोग ऐसा खूबसूरत नेचुरल ब्यूटीफुल लुकिंग, जो जिससे पाने के बाद आप लोग बहुत हैप्पी रहोगे। आप लोग अपने पार्टनर के साथ जब घूमने जाना रहेगा तो आप लोग बहुत खुश होके जा पाओगे कि हाँ यार मेरे पार्टनर मुझे पसंद करेगा, क्यों नहीं करेगा, और बहुत हैप्पी हैप्पी रहोगे। और ये लड़की लड़का सबके लिए है। बहुत लड़के लोगों को भी बहुत पिंपल होता है, बहुत गड्ढे गड्ढे सा हो जाता है, निशान पड़ जाते हैं, तो उससे बहुत ही गंदा दिखाई पड़ता है और कोई भी लड़की उनसे पटते नहीं है, और जो पटा हुआ है वो भी किस करने के लिए रेडी नहीं होते ऐसे गड्ढे गड्ढे शक्ल से। तो हम लोग रेमेडी को बना लेते हैं। सबसे पहले ये खीरा, खीरा हम लोग जूस बना लेंगे। इससे कद्दूकस कर रहे हैं हम लोग।
आप लोग भी ऐसे देखते रहो तो ऐसे बनाते रहेंगे। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट बनने वाले हैं आप सबके लिए, बहुत हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए। आप लोगों को अगर थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। अगर ऐसे ही टिप्स आप लोग पाना चाहते हो और कुकिंग रेसिपी सीखना चाहते हो तो एक एक करके हम लोग सब कुछ ऐसे ग्रेट कर लेंगे। आलू भी ले लिया है हम लोगों ने। और वीडियो में दम हो तभी सब्सक्राइब करना, नहीं तो कोई ज़बरदस्ती नहीं है। तो पूरा वीडियो को ज़रूर देखना। और इतना तक आप लोगों ने वीडियो देखा, इसका मतलब आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा। तो आप लोग देख रहे हो, इसके लिए बहुत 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 थैंक यू सो मच. तो हम लोग बना लेते हैं इसका जूस, बन गया है अब सारा। हम लोग इसे अब छान लेंगे। छान लेना बहुत इंपॉर्टेंट है ताकि हम लोग जब स्किन में लगाए तो यहाँ वहाँ लगे ना और सॉफ्ट सा एक बैटर सा बन जाए। और इसका स्मेल इतना खूबसूरत आएगा, खीरा है, आलू है, टमाटर है, बहुत ही अच्छा खुशबू आएगा इसमें। और दही भी है इसमें। और दही बहुत इंपॉर्टेंट रहता है स्किन के लिए, आप सब लोग जानते ही होंगे, जो लोग भी अपने लोग ब्यूटी टिप्स देखते रहते हो तो आप सब जानते ही हो। अब हम लोग जो भी पाउडर जैसा है अब हम लोग इसे मिक्स कर लेंगे। और हम लोग यहाँ पे ज़्यादा बना रहे हैं, आप लोग आप अकेले के लिए बना रहे हो तो आप लोग कम ले सकते हो। जो भी बेसन जो है, चावल का आटा जो भी है, आप लोग कम कम इस्तेमाल करना, या फिर इसको रख देना फ्रिज में, पर तुरंत बना के इस्तेमाल करना सही रहता है। आप लोग हफ्ते में इसे दो तीन बार इस्तेमाल कर सकते हो, दो तीन बार से ज़्यादा नहीं करना है। तो आप लोग बहुत ही अच्छा रिजल्ट पाओगे। एक दिन करने के बाद आप लोगों को अगर अपने स्किन में फ़र्क ना चले तो बोलना। फिर दो तीन बूंद हम लोग डालेंगे इसमें शहद, ज़्यादा नहीं इस्तेमाल करना है। स्किन में कोई भी चीज़ अगर असर करता है और जितना जल्दी और इसमें घरेलू नुस्खा में जितना जल्दी फ़ायदा करता है इतना जल्दी कोई भी प्रोडक्ट, कोई भी क्रीम असर नहीं करता है। और आप सब लोग जानते हो कोई भी क्रीम में साइड इफ़ेक्ट होता है, पर घरेलू नुस्खा में कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं रहता है। हम लोग यहाँ पे हाथ में लगा के दिखाएंगे और ये हाथ में लगाने के बाद सूख जाने के बाद आप लोग ठंडे पानी से धुल लेना, फिर फ़र्क पता चलेगा कि कितना ग्लोइंग आ गया है, कितना सॉफ्ट स्किन हो गया है। यहाँ पे मैंने लगाया था और मैंने एक पिक लिया था, तो मैंने यहाँ पे हाथों में लगाया, आप लोगों को अंतर पता चल रहा है यहाँ पे। तो देख, इसको लगाने से आप लोगों को glowing skin, pimple free skin मिलेगा और जो भी दाग धब्बे निशान है वो भी धीरे धीरे हटने लगेगा। तो ट्राई करना, ऐसे ही वीडियो के लिए जुड़े रहना Love kitchen चैनल के साथ। Tata bye.